एक्ट्रिस हिना खान के ब्रेस्ट कैंसर ट्रीटमेंट के दोरान उनका कीमो थेरेपी हुआ जिसके बाद इसके उन्हें साइड इफेक्ट भी देखने को मिले जैसे कि हिना खान ने अपने बालों को खोया लेकिन अब एक और बुरी खबर सामने आई है जिसके बारे में खुद हिना खान ने जानकारी दी है हिना खान ने अपने फैंस को बताया कि उन्हें कैसे बेमारी हो गई जिसमें वो खाना या पीना कुछ नहीं कर सकती हिना खान ने बताया कि पांच बार कीमो थेरेपी कराने का उन्हें side effect हुआ है और वो है Mucositis मैं इसके बारे में डॉक्टर से सलहा ले रही हूँ अगर कोई इसके बारे में जानता है तो प्लीज सलहा दें मैं कुछ भी खा पी नहीं रही हूँ प्लीज सजेस्ट दूआ करें वही हीना खान के इस पोस्ट पर और फैंस कमेंट करके तरह तरह के सुझाव दे रहे हैं कोई गले की दर्थ को कम करने के लिए माउट वॉश की सलहा दे रहा है जबकि कुछ लोग हाइडरेटर रहने के लिए निम्बो का रस और दही का पानी जैसे बहुत तरह के ड्रिंक पीने की सलहा दे रहे हैं NHS यानि National Health Service के मताविक Mucositis, Chemotherapy, Radio Therapy का Side Effect है जिसमें मूँ, आंथ में सूजन और दर्द होता है और Mucositis के कारण पेशिंट का मूँ सूखना, चाले होना, मूँ से बदबु आना, खाने में परेशानी होना, लूज मोशन, स्टूल के साथ बलड आना या फिर कब्ज की समस्या हो सकती है ऐसे में हीना खान के फैंस यही दुआ कर रहे हैं कि हीना खान की ये प्रॉब्लम जल्दी से ठीक हो जाए और वो जल्दी से अपना ट्रीटमेंट कंप्लीट करवा के कैंसर को मात दे दे कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी और हेल्सी जूरी तरह के और भी वीडियो के लिए लिए लाइक एट सब्सक्राइब करें